जहां सल्मान खान की सुरक्षा अब थरी लेयर कर दी गई है बढ़ा दी गई है क्या है इस पर पूरी जानकारी अंदर की खबर बताने वाने हैं पहले सल्मान खान के घर पर फाइरिंग की खबरे तस्वीरे से अमने आये आरोपी पकड़े गए और उसके बाद सल्मान खान के जिगरी बाबा सिद्धिकी की सरेयाम हत्या कर दी गई इस घटना के बाद सुरक्षा घेरा अब और पुक्ता किया गया है सल्मान खान के आसपास क्योंकि कहीं न कहीं वो टार्गेट लिस्ट में शामिल है लौरेंस विश्णोई गैंग के और ये सब कुछ ओपरेट हो रहा है अमेरिका और कैनेडा से और इसको कहीं भी सफन ना हो पाए ये गैंग इसको लेकर तैयारी बड़ी कर दी गई है क्यों हम ऐसा के रहे चलिए जल्दी से अब आपके सामने हम जानकारी रखेंगे क्योंकि आपको बताएं कि सुरक्षा घेरे को और मजबूत और टाइट कर दिया गया मुंबाई पुलस ने शूटर सुखा को गरफतार किया सुखा ने सल्मान के फार्म हाउस की रेकी की थी यानि जो अपिता फार्म से जहां सल्मान जाते रहते हैं जिसकी तस्वीरे आपने देखी होगी उसकी रेकी की गई थी वहाँ निगरानी करके समझा गया था कि सल्मान आते कब हैं जाते कब हैं क्या करते हैं 25 लाख में सल्मान खान को मारने के सुपारी ली थी सुखा उस्ताच में ये खुलासे हुए गेलेक्सी अपार्टमेंट पर हुए हमले में भी सुखा शामिल था यानि जो फाइरिंग हुई थी आपको याद होगा कैसे दो लोग पहुचते हैं बाइक से और अचानक फाइरिंग करके फरार हो जाते हैं अलाकि बाद में पकड़े गये थे लेकिन इसका ठेका भी सुखा ने ही लिया था 21 October को सुखा को कौट में पेश किया गया और कौट ने चार दिन की पुलिस कस्टडी में उसे भेज दिया अब पुलिस पुश्टाच करेगी पुलिस की पुश्टाच में सुखा ने कई बड़े खुलासे किये हैं कई बड़े खुलासे जो बताते हैं कि सलमान लगातार टार्गेट पर थे और ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं पुलिस गिरफ्त में है सुखा और कौट में इसे पेश किया गया क्योंकि लबी पूश्ताच के दाना कई बड़े खुलासे हुए हैं आप पुलिस कस्टेडी में चार दिन की पुलिस कस्टेडी में भेज दिया गया है सुखा को तस्वीर आपको कल की दिखा रहे हैं जब पुलिस कस्टेडी में भेज दिया गया है क्योंकि बहुत बड़े पुलासे हुए आप फोचिये लॉरंस विश्णोई गैंक से कनेक्शन सामने आ चुका है मुझद करते हैं मैं जन्कारी जो सुखाए मिली बताती है कि सल्मान को मारने का प्लैन था बता रहें आपको सल्मान खान पर सब्सक्तर लोग ग्राफिक्स बदलेंगे सल्मान पर 70 लोगों ने नजर रखी हुई 70 लोगों आप संख्या देख रहे यानि सल्मान कहां जाते थे कहां आते थे हर movement पर नजर थी हर चीज पर पहनी निगाहे थी उसकी detail बनाई जा रही थी galaxy apartment हो या पनवेल का उनका farmhouse हो हर जगह radar पर थी 70 लोगों को divide किया गया था कि आप यहां रहिए यहां रहिए यहां रहिए यहां रहिए रेकी करिए कहां जा रहे है सल्मान खान गोरेगाव film city जहाँ पर shooting के लिए जाते हैं सल्मान उस पर भी नजर रखी जा रही थी यह अंदर खाने बड़ी जानकारी हमें मिली है अपरेल 2023 से लेकर अगस्त 2024 के बीच प्लान बनाय गया था अटैक का हमला करने का प्लान तयार था इस एक साल के अंदर और सिर्फ हमला करने का प्लान नहीं तयार था आपको बड़ी जानकारी दे रहें Lawrence gang ने spot भी तय किया हुआ था यानि कहा पर वो अटेक करना है वो भी तय था इसके लिए भी action plan बना लिया गया था रेकी करने के बाद कैसे action plan बनाया गया था सलमान खान के घर और farm house के बीच हत्या करने का plan था वहीं पर अटैक करने का प्लैन था, खस्ता हाल सडग पर जब गाड़ी धीमी होती, गाड़ी के रफ्तार धीमी होती, उस वक्त देखकर सटीक हमला करने की तयारी थी, यह हमें जानकारी मिली है, उस चाचीट थे और इसी जगह पर घात लगा कर शूटर्स तैनाध रहते, ज चाचीट थे, शाना बनाते, सल्मान खान को तयारी यही थी, लेकिन जब पूश्ताच होई, तो पूश्ताच में नई, नई जानकारिया मिली है, ऐसी जानकारियां, जो चौकाती, जो बताती है की तयारी कितने लंबे समय से की जारी थी, समझे आथ, पानी पत से, सुखा क गरफतारी के बाद ये बड़े खुला से बड़ी जानकारिया मिली है शूटर अजय कश्यप को सुक्खा ने जिम्मेदारी दी थी जिम्मेदारी किस बात की दी थी अटेक करने की जिम्मेदारी थी थी हत्या की साज़श में चार लोग शामिल थे जिनको गेरा मजबूत है बुलेट प्रूफ गाडियों की वज़ा से उस वक्त जो प्लान उन्होंने बतन बनाया था वो उस हत्या को अंजाम नहीं दे पाए प्लान को अंजाम देना मुश्किल था ये उन्हें महसूस हुआ जब उन्होंने एक एक चीज को रेकी करके समझने के ब भागता पाकिस्तान कनेक्शन इसकेमाज आए क्योंकि पाकिस्तान से और ल। हाइऍटेंसिटी के हथियार मंगाने की तैयारी तुकि जो हथियार उसके पास थे मुन्ना काफी थी सुखा वीडियो कंफरेंसिंग के जरी तसकरों के संपर्क में था उनसे बात कर रहा था हतियार मंगाने की तैयारी कर रहा था पाकिस्तान का जो गैंक्स्टर है डोगर उससे हतियार मंगाने की तैयारी थी वो हतियार भारत भेज देता पुलिस को सुखा के फोन से डील की एक क्लिप भी मिली है पाचीब भी मिली है और सुखा के साथ डोगर अनमोल विश्णोई लॉरेंस विश्णोई का भाई और सप्लायर तीनों जुड़े हुए थे यानि तीनों में बात होती थी चर्चा होती थी कि कैसे हतियार को ले आना ह इस वीडियो क्लिप में मशीन गन दिखाई जा रही थी यानि जो हतियार भेजे जाने थे पाकिस्तान से जैसे आप यह देख रहे हैं यह जिस तरह से हतियार यहाँ पर भरे हुआ यही वो हतियार थे जो भेजे जाने थे आपको बता देते हैं कौन-कौन से हैं यह एके 47 मंगाई गई, M16 मंगाई गई, एके 92 मंगाई गई, जिगाना मंगाई गई थी और मशीन गन, मशीन गन मंगाई गई थी और यह पाकिस्तान से सब कुछ मंगाय जा रहा था, इस वीडियो क्लिप में मशीन गन भी दिखाई दी है, आपको बताएं कि पाकिस्तान में बैठा डोगर हतियार पहुचाता है उसका ये काम है और खूफिया रास्तों से भारत आने वाले थे ये हतियार जो मंगाए गए थे सुखा की तरफ से अटक करने के लिए सलमान पर तसकरी के लिए ट्रक का इस्तमाल करने वाला था ये डोगर जो है पाकिस्तान का जो आतंकी है और कश्मीर कच भुज नेपाल के रास्ते भारत आने की तयारी थी इन हतियारों की और इनी हतियारों से उस सुरक्षा घेरने को तोड़ने की तयारी थी जो सलमान के आसपास है जब ये महसूस हुआ कि सुरक्षा गेरा कड़ा है उनके हत्यार काम नहीं कर पाएंगे तो इसके लिए हत्यार भी अरेंज कराए जा रहे थे यानि तैयारी बड़ी थी प्लान बड़ा था लेकिन इस पूरी साज़िश को बीकोट कर लिया गया है रिपोर्ट आपको दिखा सल्मान खान को मारने का डेंजर प्लान रेडी था लेकिन सल्मान की बुलेट प्रूफ गाड़ी और आसपास मौजूद सुरक्षा कर्मियों ने इस प्लान पर ब्रेक लगा दिया सल्मान की टाइट सिक्योरिटी देखकर शूटर इस प्लान को अंजाम नहीं दे पाए और इसे नए सिरे से अंजाम देने की कोशिश में जुट गए दरसल हर्याना के पानिपत से शूटर सुखा को गरफतार करने के बाद पनवेल टाउन पुलिस सुखा को मुंबाई लेकर पहुची ये वही सुखा है जिसने सल्मान खान को मारने के लिए सुपारी ली थी और फिर इस काम पर पांच बंदमाश लगा दिये लेकिन जब वो बंदमाश पुलिस के हत्ते चड़े तो सुखा का नाम सामने आया खुलासा हुआ कि सुखा ही लॉरेंस गैंग के संपर्क में था उसके कहने पर ही सल्मान खान के घर की रेकी की गए और फिर फाइरिंग की बारदात को अनजाम दिया गया ये भी सामने आया कि सुखा यूएस में छिपे गोल्डी बराड से भी डायरेक्शन ले रहा था इसके अलावा सुखा मुकेश फौजी की संपर्क में था मुकेश फौजी जेल में बद संपत नहरा के लिए काम करता था सुखा भी संपत के टच में था इसी का सबूत है कि सुखा के फोन में संपत का जेल वाला नंबर मिला है जाच में सामने आया कि अभिनेता सल्मान खान को मारने के लिए लौरेंस गैंक जिन हतियारों का इस्तमाल करने वाला था वो सुखा की पसंद के होते टाइट सिक्योरिटी की वज़ा से हाई क्वालिटी के हतियारों की जरूरत थी ऐसे में सुखा की ही पसंद के पाकिस्तान से मंगाये जाने वाले हतियार शूटर्स को महिया कराये जाने थे मुंबाई पुलिस की जांच में सामने आया कि सुखा वाटसेप से वीडियो कॉन्फरिंसिंग के जरिये हतियार तसकरों के संपर्क में था सुखा ने वीडियो कॉल के जरिये पाकिस्तान के हतियार डीलर डोगर से संपर्क किया जिसके बाद हतियारों के सौदे की शर्तों पर बादचीत करते हुए एके 47 और अन बड़े हतियार दिखाए गए डोगर ने हतियारों को भारत भेजने पर सहमती जताई जबकि सुखा ने 50 फीजदी पैसा पहले और बाकी के पैसे को डिलिवरी के बाद देने पर सहमती जताई ये भी सामने आया कि आरोपि पाकिस्तान से आत्या धुनिक हतियार खरीदने की तैयारी कर रहे थे ऐसे हतियार जिनसे पंजाबी सिंगर सिधु मुसे वाला की हतिया की गई थी इतना ही नहीं आरोपियों ने सलमान खान की हतिया के लिए 18 साल से कम उम्र के लड़कों को काम पर रखा था जो फिलाल पूरे, राइगार, नवी मुंबाई, ठाने और गुजरात में छिपे हुए हैं पुलिस ने अपनी चार्टशीट में ये भी बताया कि सभी शूटर केनेडा इस्टित गैंक्स्टर गोल्डी बराड और लॉरिस विश्नोई के भाई अनमोल विश्नोई से हरी जंडी मिलने का इतजार कर रहे थे इतना ही नहीं, शूटर्स ने हत्या के बाद भागने का प्लान भी रेडी कर लिया था चार्टशीट में पुलिस ने बताया कि शूटर्स को सल्मान खान की हत्या के बाद कन्या कुमारी में कठा होने के लिए कहा गया था यहां से वो नाउसे, श्रिलंका और फिर किसी अन्य देश में चले जाते पूरी साज़िश का प्लान डीकोड तो हो गया लेकिन पुलिस का अक्शिन मोट जारी है यही वज़ा है कि पूलिस ने फिलहाल सल्मान की हत्या की साज़िश के मामले में लोरेंस, पाकिस्तान के डोगर, गोल्डी बरार, संपत नहरा, रोहित गोदारा, अन्मोल विश्णोई समेथ 18 लोगों को आरोपी बनाया है ब्यूरो रपोर्ट, रेपाब्लिक भारा